हेलो एवरीवन, राधे राधे। और कहिए कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और माँ भगवती आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे। इसी के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज हम चर्चा करने वाले हैं देवी लक्ष्मी की बड़ी बहन अलक्ष्मी, जिनका विवाह ऋषि के साथ हुआ था और और इनके द्वारा होने वाली परेशानियों के बारे में हम जानेंगे तथा किस तरह से हम इनसे मुक्ति पा सकते हैं वो देखते हैं। तो हमारे भगवत महापुराण में लिखा है कि समुद्र मंथन के दौरान लक्ष्मी माता के पहले उनकी बड़ी बहन अलक्ष्मी निकली थी। कम ही लोग जानते हैं कि देवी लक्ष्मी की कोई बड़ी बहन भी है, जैसे कि हमको नाम से ही प्रतीत हो रहा है कि लक्ष्मी और अलक्ष्मी, यानी कि अलक्ष्मी लक्ष्मी माता की बड़ी बहन है। जहाँ लक्ष्मी माता को सुख समृद्धि और धन की देवी माना गया है, वहीं अलक्ष्मी को दुख दरिद्रता और गरीबी की देवी मानते हैं। समुद्र मंथन के दौरान चौदह रत्न निकले थे, उन रत्नों में अलक्ष्मी को नहीं गिना जाता है, उसमें शामिल नहीं किया गया है। और इनका जो विवाह है ना वो ऋषि के साथ हुआ था। और लोक कथाओं के मुताबिक समुद्र मंथन के समय जब रत्न निकले थे रत्न निकले थे उस समय उपरत्न भी निकले थे, उन्हीं में से एक है देवी अलक्ष्मी। कुछ मान्यताओं के अनुसार समुद्र में वरुणी यानी कि या मदिरा जो लेकर निकली थी वह स्त्री थी अलक्ष्मी। मदिरा को भगवान विष्णु की अनुमति से दैत्यों को दिया गया था। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि माता लक्ष्मी जी का विवाह भगवान विष्णु के साथ हुआ था, उसी तरह से बहुत से लोग नहीं जानते हैं कि अलक्ष्मी जी का विवाह जो है वो मुनि के साथ हुआ था। और जब मुनि देवी अलक्ष्मी को लेकर अपने आश्रम पहुँचे तो अलक्ष्मी ने उस आश्रम में प्रवेश करने से मना कर दिया था। जब मुनि ने इसका कारण पूछा तो देवी अलक्ष्मी ने बताया कि वे कैसे घरों में निवास करती हैं और किस जगह पर वे प्रवेश नहीं करती हैं। तो देवी अलक्ष्मी के द्वारा बताई गई बातों को आपको ध्यान में रखना है। देवी अलक्ष्मी कहती हैं कि मैं सिर्फ उन्हीं घरों में जाती हूँ जो घर गंदे रहते हैं, जहाँ के लोग हर समय लड़ाई झगड़ा करते रहते हैं, कलह क्लेश होता है, जहाँ लोग गंदे कपड़े पहनते हैं और जहाँ पर पूजा पाठ या धार्मिक कार्य नहीं होते हैं। जिन घरों में हमेशा साफ सफाई रहती है, लोग सुबह उठ के भगवान की पूजा अर्चना करते हैं, साफ कपड़े पहनते हैं, घर की साफ सफाई नियमित रूप से करते हैं, ऐसे घरों में मैं प्रवेश नहीं करती हूँ। मान्यता है कि देवी अलक्ष्मी तीखी और खट्टी वस्तुएं पसंद करती है, इसी वजह से घर और दुकान के जो दरवाजे रहते हैं वहाँ पर नींबू और मिर्ची टांगा जाता है। ऐसी वस्तुएं देवी अलक्ष्मी को प्रिय होने के कारण वे दरवाजे पर ही उनका भोग लगाकर और दरवाजे से ही चली जाती है, अंदर घर में प्रवेश नहीं करती है। लेकिन जिन लोगों के घर में देवी आ, माता लक्ष्मी की पूजा होती है और उसके बाद भी उनके घर में दुख दरिद्रता और गरीबी छाई रहती है, ऐसे में देवी alakshmi का प्रभाव उन पे बना रहता है। इसी वजह से गरीबी रहती है और दरिद्रता दरिद्रता फेली रहती है। इसीलिए कहा गया है कि देवी alakshmi ने जो बताया है उनको ध्यान में रख के अगर आप अपने घर में साफ़ सफाई, नियमित पूजा पाठ, देवी alakshmi का जो निवास है वो नहीं रहता है और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। हमारे ग्रंथों के अनुसार आ, मकान में या फिर दुकान में या फिर पूजा पाठ स्थल पर ऐसी देवी लक्ष्मी की मूर्ति न या तस्वीर नहीं लगाना चाहिए जिसमें वे उल्लू पे बैठी हो। मान्यता है कि ऐसी लक्ष्मी चंचल स्वभाव की होती है और वे कभी भी एक जगह पर नहीं ठहरती। इसके अलावा देवी लक्ष्मी की बड़ी मूर्ति रखने से भी बचना चाहिए। घर दुकान में देवी लक्ष्मी की ऐसी तस्वीर या मूर्ति रखनी चाहिए जिसमें वे कमल के फूल पर बैठी हो। तो ऐसी इमेजेस या तस्वीर माता लक्ष्मी की धन लाभ के हिसाब से शुभ मानी जाती है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी जो हम घरों में गलती करते हैं, तो इन बातों का आपको ध्यान में रखना है। और आज आपको पता चल गया होगा कि हम घर या दुकान के बाहर जो नींबू मिर्ची टांगते हैं उसका क्या कारण है और और भी बहुत सारे ऐसे वैज्ञानिक कारण हैं जो मैं आपके साथ में शेयर करूंगी आगे। आप लोग को ये जानकारी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ नई जानकारियों के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे।